Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 16। The curved surface area of a cylindrical pillar is 264 metre square and its volume is 924 metre cube. Find the diameter and the height of the pillar. तो एक पिलर का, एक सिलेंड्रिकल पिलर का ये दे दिया है curved surface area and volume दे दिया है 924 मीटर क्यूब। तो करना क्या है, आपको निकालना है diameter, मतलब पहले निकालेंगे रेडियस तभी निकलेगा diameter, और हाइट निकालना है द पिलर। ओके, तो यहाँ पर आप diameter और हाइट को जानते ही हैं कि diameter को मानते हैं टू आर है कि नहीं, रेडियस का दोगुना, और height means H, small H को हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप समझिएगा इनका जो नोटेशन है वो वही है, ओके, जो यूजुअली होता है। तो यहाँ पर जो दिया हुआ है उसको पहले हम लिख लेंगे। देखिए आसान क्वेश्चन है, बस आपको समझना है कि करना कैसे है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों दे दिया है तो दोनों को लिख लीजिए पहले। तो दिया है कि कर्व Surface Area means लिख लेंगे हम यहाँ पर, सिंस गिवन है curved surface area, curved surface area of the cylindrical pillar is equal to दिया हुआ है 264 मीटर स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पर जो कर्व Surface Area का जो फॉर्मूला होता है वो लिख लीजिए। मीन्स होता है 2 pi r into h, means circumference of the base into height is equal to होता है 264, ये दिया हुआ है। ओके, तो इसको मान लेते हैं फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, इतना मीटर यहाँ पर लिख लेते हैं स्क्वायर। अब Volume दे दिया है यहाँ पर, आल्सो दिया हुआ है कि Volume of the cylindrical pillar, तो Volume आपका दिया हुआ है nine hundred twenty four, nine hundred twenty four metre cube. Okay, तो Volume का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, pi r square h equal to हो जाएगा 924 मीटर क्यूब। अब यहाँ करना क्या है, ये मान लेते हैं कि सेकेंड इक्वेशन है, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, दोनों में देखिए पाई भी है और आर भी है इसमें और एच भी है। दोनों में डिफरेंस बस यही है कि पाई यहाँ पर बराबर है और आर यहाँ पर देखिए कर्व्ड Surface Area के फॉर्मूले में आर यहाँ पर एक ही है और यहाँ पे आर यहाँ पे दो है, मीन्स आर इंटू आर हुआ है यहाँ पे, मतलब आर स्क्वायर है, और यहाँ पर एच जो है एक ही है। इसका मतलब कि यदि हम डिवाइड करेंगे इस इक्वेशन को, मतलब Volume वाले इक्वेशन को कर्व्ड Surface Area वाले इक्वेशन से, तो हमारा केवल आर बचेगा और ये टू ही बचेगा। ओके, तो हम करते क्या है, देखिए यहाँ पर समझिएगा ध्यान से, यदि हमारे पास एक इक्वेशन हो ए बराबर बी और दूसरा इक्वेशन हो सी बराबर डी, तो हम यदि डिवाइड करते हैं, मान लीजिए फर्स्ट को सेकंड को फर्स्ट से या फर्स्ट को सेकंड से, तो मान लीजिए हम डिवाइड करते हैं फर्स्ट वाले को और डिवाइड करते हैं सेकंड से, ठीक है। यदि हम फर्स्ट वाले को डिवाइड करेंगे सेकंड से, तो क्या करते हैं कि जो लेफ्ट हैंड साइड में रहता है, ये क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में है, तो लेफ्ट हैंड साइड वाले को डिवाइड कर देते हैं लेफ्ट हैंड साइड वाले से, मतलब कि सी से डिवाइड करेंगे और इक्वल टू कर देते हैं बी को डिवाइड कर देते हैं डी से। ये मतलब डिवाइड करने का तरीका है। और इसे डिवाइड करने पर जो भी कॉमन फैक्टर रहेगा इसमें से कट जाएगा, है कि नहीं, यहाँ पर और यहाँ भी कटेगा, तो सिंपल हो जाएगा ये। और सिंपल होने के बाद कुछ हो सकता है कि कुछ हम लोग को मिल जाए, और यहाँ पर मिल जाएगा हमें कुछ ना कुछ। तो यहीं पर लिख लेंगे हम डिवाइडिंग, डिवाइडिंग सेकेंड, हम सेकेंड को डिवाइड करेंगे, ठीक है, सेकेंड को डिवाइड करेंगे बाई फर्स्ट, फर्स्ट वाले इक्वेशन से, तो मिलेगा आपको pi r square h is equal to nine hundred twenty four metre cube. इसको डिवाइड करना है तो देखिए लेफ्ट में डिवाइड करेंगे टू पाई आर एच से, यहाँ करेंगे टू पाई आर एच, और यहाँ डिवाइड करेंगे कितने, यहाँ पर टू सिक्सटी फोर से मीटर स्क्वायर। क्लियर। तो हमने डिवाइड किया ऐसा, देखिए यहाँ पर ऊपर जो है नीचे कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आर यहाँ पर एक है और ये टू से कैंसिल होगा, एक बचेगा, और एच से एच कैंसिल हो गया, यहाँ पर टू बचेगा बस। मीन्स it implies बचेगा ऊपर आर, न्यूमरेटर में आर बचेगा और नीचे जो है टू बचेगा, इक्वल टू यहाँ पर कैंसिल आउट करते हैं कुछ, तो हम घटा लेते हैं यहाँ पर फोर से, तो फोर से घटाएंगे यदि तो यहाँ मिलेगा फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, दो बचा ट्वेंटी फोर हो गया फिर से, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर से फोर टू जा एट, वन बचा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड फोर वन जा फोर। अब यहाँ पर इलेवन से कैंसिल आउट हो सकता है, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, इलेवन वन जा इलेवन, सॉरी इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, यहाँ जा चलेगा, हाँ इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और वो वन बचा इलेवन हो गया, इलेवन हो जाए इलेवन। अब यहाँ पर थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, मीन्स आ गया seven upon two. Sorry, extremely sorry for this. Okay, अब यहाँ पर देखिए मीटर स्क्वायर और यहाँ पर मीटर क्यूब कट जाएगा, तो दो पावर एक पावर से कट जाएगा और एक बच जाएगा, ठीक है, तो मीटर भी बचेगा एक, मतलब इतना मीटर। तो यहाँ से आप जो है क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, मतलब कि यहाँ पर आर अपन टू है ना, इस टू को केवल इधर मल्टीप्लाई कर लीजिए, इस टू को इधर मल्टीप्लाई मत करिएगा। तो हमें आर की वैल्यू मिल जाएगी और जो मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा seven by two multiplied by two इतना मीटर, ठीक है। यहाँ पर टू हंड्रेड टू और यहाँ टू हंड्रेड टू हो जाएगा, मीन्स मिल जाएगा सेवन मीटर। तो आर की वैल्यू भी, आर की वैल्यू मिल गई है सेवन मीटर और ये आ गया रेडियस आ गया आपका। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं diameter, हमें निकालना है diameter ना, तो इसलिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा diameter So diameter of the base of a cylindrical cylindrical pillar is equal to 2r means 2 times 7, 2 times 7 means 14 meter, इतना है diameter. ओके, अब निकालना है हाइट भी हमें निकालना है, तो हाइट निकालने के लिए किसी दोनों, दोनों इक्वेशंस में से किसी एक इक्वेशन में आर की वैल्यू पुट कर देंगे। तो सिंपल ये लगता है, यहाँ पर आर की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो यहाँ लिख देंगे पहले putting, putting value of R in equation first, first equation में पुट कर देंगे। तो यहाँ मिलेगा आपको टू पाई आर की वैल्यू कितना है seven, two pi R into H की वैल्यू फाइंड करना है is equal to two sixty four, two hundred sixty four metre square. तो यहाँ से देखिए अब वैल्यू पुट करके यहाँ डिवाइड कर देंगे तो यहाँ मिलेगा आपको इट इम्प्लाइज यहाँ पर एच इज इक्वल टू मिल जाएगा two hundred sixty four whole divided by two into pi की वैल्यू क्या है, देखिए इस पूरे से डिवाइड कर देंगे नीचे तो टू इंटू पाई की वैल्यू रख देते हैं, यहाँ पे मिलेगा twenty two by seven into मिलेगा सेवन। तो यहाँ पर देखिए सेवन सेवन से कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पे, और ऊपर नीचे यहाँ कैंसिल करना है तो इलेवन से कटा दीजिए यहाँ पर, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और ये कटेगा तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर। अब यहाँ देखिए टू वन जा टू, टू टू जा फोर, और यहाँ से टू वन जा टू, और यहाँ हो जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व, मीन्स हाइट आ जाएगा six centi sorry six metre, क्योंकि सारे यूनिट्स जो है मीटर में आ रहे हैं। तो सिक्स मीटर हो गया हाइट। तो this is your answer and this is also your answer, तो both these are your answers. Okay, thank you so much for watching. यही प्रोसेस है करने का। तो मैथमेटिक्स सिंपल है, बस आपको समझ लेना है क्या है तरीके और क्या नहीं है, ठीक है। तो ये सब टूल्स हैं, ये सब तरीके हैं जिसके हेल्प से आप जो है फाइंड कर सकते हैं या सॉल्व कर सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस। Okay, bye.